Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत सारे अमेरिकन स्ट्रक्चर सीखने को मिलेंगे और आप ये देखेंगे कि उस चीज़ का मतलब सेंटेंस बिल्कुल ही अलग लिखा हुआ है और उसका जो मतलब है वो बिल्कुल ही अलग है। ग्रामर को भी चैलेंज कर रहे हैं, सेंटेंसेस को भी चैलेंज कर रहे हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स आने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप बहुत ध्यान से देखना क्योंकि ये ऐसी ही चीज़ें होती हैं जो हमको बाद में कन्फ्यूज़ कर देती हैं जब हम ग्रामर सीख के English Bolna सीखते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं स्पोकन में अलग होती हैं, अलग तरीके से ट्रीट होती हैं, यही कंफ्यूज कर देती हैं। तो पहले सेंटेंस का वीडियो को शुरू करते हैं। पहला यहाँ पे सेंटेंस है, क्या तुम्हारे पास कोई अपॉइंटमेंट था? ठीक है, क्या तुम्हारे पास कोई अपॉइंटमेंट था? ठीक, तो यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं ये है आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस कि मतलब क्या तुम कोई अपॉइंटमेंट रखते थे, इस तरीके से कि क्या तुम्हारे पास कोई अपॉइंटमेंट था। So did you have any appointment, ठीक है, कि ये उस तरीके का सेंटेंस है, did you have any appointment. ये अब अगर मैं यहाँ पे ये बोलूँ कि आ, जैसे प्रेजेंट में होता है ना, हैज़ हैव वाले सेंटेंस होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो डू वाले डू डज वाले होते हैं कि क्या तुम ये रखते हो, तो वहाँ पे क्या होता है, हैव के अंदर डू छुप जाता है तो हैव बना हुआ है, और हैव के अंदर डज छुपता है तो वो हैज़ बन जाता है। ये चीज़ मैंने बताई है कई बार कि आ, क्या तुम्हारे पास पेन है, do you have a pen, तो मैंने यहाँ पे डू बाहर निकाला कि क्वेश्चन है। तुम्हारे पास पेन है, you have a pen, तुम्हारे पास पेन नहीं है, you don't have a pen, इस तरीके से। तो डू छुपा हुआ होता है एक्शन के अंदर। सेम डज में भी होता है, उसके पास पेन है, ही हैज़ अ पेन, तो हैव के अंदर डज छुप गया तो ही हैज़ अ पेन आ गया, ठीक है। उसके पास पेन नहीं है, he does not have a pen, तो फिर डज बाहर आ गया और हैव बन गया। तो ऐसे सेंटेंस होते हैं हमारे प्रेजेंट के। जब इस तरीके की चीज़ें पास्ट में होती हैं तो वो हैड वाले हो जाते हैं। अब हैड क्या चीज़ है, हैड है जब हैव के अंदर डिड छुपा हुआ है कि क्या तुम ये रखते कर रखते थे अपने पास, उस तरीके की चीज़ है। तो कोई पोजेशन की, रखने की, पास होने के बाद प्रेजेंट में हो तो हम हैज़ हैव का यूज़ करते हैं, पास्ट में हो तो हम हैड का यूज़ करते हैं। और अगर हैड में से डिड बाहर निकल आए, मतलब अगर सेंटेंस क्वेश्चन वाला बन जाए या फिर नहीं वाला बन जाए, तो वो डिड जब हैड में से बाहर निकलेगा वो हैव बन जाएगा। उस वही चीज़ हुई है इस सेंटेंस में, ठीक है। सो क्या तुम्हारे पास कोई अपॉइंटमेंट था, ठीक। So did you have any appointment, क्योंकि डिड बाहर आ गया, क्योंकि सेंटेंस ये वो वाला है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, तो हेल्पिंग वर्ब पहले निकल आएगी। So did you have any appointment, क्या तुम्हारे पास कोई अपॉइंटमेंट थी। अब ये कह रहा है कोई समय नहीं था, मतलब टाइम नहीं था, जैसे हम हिंदी में बोल देते ना भाई टाइम था ही नहीं, टाइम नहीं था। सो, किसी चीज़ के होने ना होने की एग्जिस्टेंस के बारे में जब हम बात करते हैं तो हम देयर का यूज़ कर देते हैं कि there was not any time, there wasn't any time, कोई टाइम ही नहीं था, टाइम ही नहीं था भाई, इस तरीके से हम जब हम बोलते हैं।
So there wasn't any time, there wasn't time, इस तरीके से भी आप बोल सकते हो कि there wasn't time, कि टाइम नहीं था। और जब आपको बोला है भाई बिल्कुल टाइम नहीं था, कोई टाइम नहीं था, so there was not any time. ये सेंटेंस है आपका पास्ट सिंपल, जिसमें कोई एक्शन नहीं है, तो ऐसी जगह वाज और वर का यूज़ होता है। तो सिंगुलर है टाइम, हम सिंगुलर ट्रीट करते हैं तो वॉज लगेगा। So there was not any time या फिर देयर वाजंट एनी टाइम। अभी कह रहा है मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। अब ये सेंटेंस है कैन वाला, ठीक है, सकता है, सकती है, उससे समझ में आ जाएगा। सो क्वेश्चन पूछ रहा है यहाँ पे कि क्या कर सकता हूँ, तो जहाँ पे क्वेश्चन वर्ड वाली फॉर्म आती है तो वहाँ पे क्वेश्चन वर्ड पहले आ जाता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर, अ, पर्सन आता है करने वाला, फिर एक्शन आता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड क्या है, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, व्हाट, ठीक है, और हेल्पिंग वर्ब क्या है, can. So what can I do for you, what can I do for you, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। अब ये कह रहा है हमें आपसे एक निजी मामले पर बात करनी है, हमें आपसे एक निजी मामले पर बात करनी है। निजी मामला मतलब प्राइवेट, इस, इस तरीके से। तो हमें आपसे एक निजी मामले पर बात करनी है। अब इस सेंटेंस को आप कई तरीके से बना सकते हो। We want to talk to you, ठीक है, मतलब हम आपसे बात करना चाहते हैं। तो ये जो सेंटेंस की हमें करनी है, तो इस सेंटेंस को ना पहले आप अपनी स्पोकन, जो हम जिस तरीके से हम बोल सकते हैं, जिसको हम ट्रांसलेट कर सकते हैं, उस लैंग्वेज में तोड़ो। मतलब हमें आपसे एक निजी मामले पर बात करनी है, हम आपसे एक निजी मामले पर बात करना चाहते हैं, ठीक है। तो जो सेंटेंस है ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, कि हम, हम कोई चीज़ करना चाहते हैं, ताहती है, उससे समझ जाओगे, ठीक है। सो यहाँ पे व-, अ, अगर आप चाहो तो आप वांट टू का यूज़ करो, नीड टू का यूज़ करो, वो आपकी कॉल है, दोनों बिल्कुल सही है। तो मैंने नीड का यूज़ कर दिया, we need to talk to you, हमें आपसे बात करने की ज़रूरत है, ठीक है, इस तरीके से, या फिर हम, हम आप, आपसे बात करने की ज़रूरत रखते हैं, वो वाला sense. So we need to talk to you, या फिर we want to talk to you, किस बारे में, अबाउट अ प्राइवेट मैटर, ठीक है, एक प्राइवेट, आ, एक निजी मामले के बारे में, एक निजी मामले पर, इस तरीके से बनेगा। तो ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको अबाउट कंफ्यूज करे तो ऑन का भी यूज़ कर सकते हो कि निजी मामले पर के लिए ऑन का लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। We need to talk to you on a private matter, ठीक है, आप इस तरीके से भी बोल सकते हो। अबाउट अ प्राइवेट मैटर, आप मतलब प्राइवेट मैटर के बारे में आप इस तरीके से भी बोल सकते हो। तो मैंने सिर्फ ये इसीलिए लिखा था ताकि आप ये समझ सको कि एक चीज़ को बोलने के कई तरीके होते हैं, ज़रूरी नहीं है किसी ने एक तरीका बताया तो वही सही है। क्या तुम मेरे छात्र हो, अभी पूछ रहा है कि क्या तुम मेरे स्टूडेंट्स हो, ठीक है। इसको आप दो तरीके से बोल सकते हो। सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि ये सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट, जिसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ एक सिचुएशन, एक कंडीशन की बात चल रही है। तो क्या तुम मेरे छात्र हो, तो इज़ एम आर का यूज़ होगा, तुम की बात चल रही है तो क्या लगेगा, आर लगेगा। क्वेश्चन मतलब ये सेंटेंस कैसा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, ये वैसा क्वेश्चन है। तो पहले आ जाएगा क्या, हमारा मेन वर्ड या फिर हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। So are you my students, ये भी ठीक है, या फिर are you students of mine, ये भी ठीक है। आपको जो ठीक लगे इन दोनों में से आप उस तरीके से बनाओ, ठीक है।
जैसे कि अब यहाँ पे एक चीज़, एक एग्जांपल समझा देता हूँ। जैसे कि मैंने बोला दिस इज़ माई पेन, ये भी ठीक है, this pen is of mine, ठीक है, ये भी ठीक है। अब ये बता रहा है कि ये आपका छात्र हुआ करता था, ठीक है, ये आपका छात्र हुआ करता था। अब देखो कोई भी चीज़ हुआ करती थी, ऐसी जगह पे हम यूज़ करते हैं यूज्ड टू, ठीक है, यूज्ड टू का। जैसे कि मैं बोलूँ कि मैं क्रिकेट खेला करता था, I use to play cricket, ठीक है। कोई चीज़ हुआ करती थी, मैं किया करता था, कोई कहा करता था, इस तरीके की चीज़ों में आप यूज़ टू का यूज़ करेंगे। तो ये आपका छात्र हुआ करता था। अब मैंने वही बताया, कई बार कई बार बता चुका हूँ मैं इस चीज़ को कि होने की जब कोई सेंस आता है, ठीक है, तो होने का जब सेंस आए तो बी का यूज़ करो। जैसे कि मैं बोलूँ उदास मत बैठो, खुश हो जाओ, so be happy, don't sit upset, इस तरीके से बोलेंगे। तो ये आपका छात्र हुआ करता था, so he used to be your student, he used to be your student, कि वो ये हुआ करता था। हाँ, कुछ साल पहले की बात है, ये कुछ साल पहले की बात है, ठीक है। तो इसको मैंने कैसे बनाया कि अ, मतलब सिंपल आपका ये सिंपल पास्ट रहा सेंटेंस कि जिसमें कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ एक सिचुएशन कंडीशन की बात चल रही है। तो ये कुछ साल पहले की बात है। So it was a few years ago, मतलब कुछ साल पहले था ये ऐसा, ठीक है, इस तरीके से। So it was a few years ago, few का मतलब होता है कुछ, ठीक है। कपल ऑफ ईयर्स अगो आप ऐसे ही बोल सकते हो, सम ईयर्स अगो आप ये भी बोल सकते हो, ठीक है। सो फ्यू का मतलब वही आता है। So it was a few years ago कि ये कुछ समय पहले की बात है। मैं यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं था, मतलब जैसे मैं बोलूँ ना कि मैं यहाँ बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था, so I was not here for a long time, आप ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है, कि मैं यहाँ पे बहुत समय तक नहीं था, so I was not here for long time. तो ये भी सेंटेंस बिल्कुल सही है कि आपने सिंपल प्रेजेंट की फॉर्म में सेंटेंस रखा है जहाँ पे कोई एक्शन नहीं है, वॉज वर का यूज़ होगा आई के साथ, यहाँ पे वॉज लगा, so I was not here for a long time, इस तरीके से भी सेंटेंस ठीक है। दूसरा तरीका है आपको बोलने का जो आप स्पोकन में देखोगे बहुत कैजुअली, जो आप बहुत नेटिव स्पीकर्स होते हैं वो उस तरीके से बोलते हैं, I was I wasn't here very much, या फिर I wasn't here for long, ठीक, इस तरीके से, ठीक है। सो आपको जो सही लगे आप वो बोलो। मैंने यहाँ पे बनाया I wasn't here very much, ठीक है, तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं था, या फिर मैं एक बहुत लंबे टाइम तक नहीं था, I wasn't here for a long time, I wasn't here for a long period. आप इस तरीके से इस सेंटेंस को कई तरीके से मॉडिफाई कर सकते हो। खैर तो तुम क्या चाहते हो, ठीक है, खैर तो तुम क्या चाहते हो, या फिर फिर तुम क्या चाहते हो, जैसे हम ऐसे बोलते हैं ना, well then what do you want, ये आप ऐसे भी बना सकते हो कि आप तो को शुरू में बोल दो, then what do you want, ठीक, ये भी सही है कि यार सेंटेंस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट कि तुम क्या चाहते हो, व्हाट डू यू वांट, या फिर आप देन को बाद में लगा दो, what do you want then, तो फिर तुम क्या चाहते हो, इस तरीके से। वो देन पे कंफ्यूज मत होना कि देन पहले लगाना है बाद में लगाना है, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। जैसे हिंदी में मैं बोलूँ तो तुम क्या चाहते हो, ये भी सही है, तुम क्या चाहते हो तो ये भी सही है, ठीक है। तो कई सारे सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे हमें तो कहीं भी लगा देता हूँ, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी ऐसा ही होता है, ठीक है। तो तुम क्या चाहते हो, what do then what do you want, ये भी सही है। What do you want then, तुम क्या चाहते हो, तो ये भी ठीक है। ओ मुझे तुम याद हो, ठीक है, मुझे तुम याद हो, ठीक। So I do remember you. अब मैं चाहता तो इस सेंटेंस को चेंज कर सकता था, सिंपल बना सकता था, लेकिन कुछ चीज़ आपको सिखानी भी ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे डू मैंने बाहर क्यों लगाया, कोई कोई ज़रूरत नहीं है। I remember you, मुझे तुम याद हो, ठीक है, इस तरीके से ये सेंटेंस ऐसे भी बन जाता, ठीक है, कि I remember you, मुझे तुम याद हो। लेकिन ये सेंटेंस में मैंने डू बाहर इसलिए निकाला, थोड़ा सा एम्फेसाइज जब हम किसी चीज़ पर करते हैं, किसी चीज़ पर थोड़ा सा दबाव डालते हैं, तब उस चीज़ के लिए हम डू या डस को बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, जिसकी ज़रूरत भी नहीं होती लेकिन लगा देते हैं। जैसे कि मैं बोलूँ, मैं किसी को बोलूँ कि भाई तुम स्कूल नहीं जाते हो, वो बोलेगा भाई आई गो टू स्कूल। मैंने बोला नहीं you do not go, वो बोलेगा आई गो, मैं बोलूँगा you no you do not go. तो जब उसको थोड़ा सा दबाव देकर बोलना होगा ना, तब वो बोलेगा I do go, इस तरीके से। तो यहाँ पे I do remember you, मुझे तुम याद हो, ये इसने इस तरीके से बोला है। तुम्हें पता है मैंने तुम्हें फेल इसीलिए मैंने तुम्हें केवल इसीलिए विफल किया, विफल मतलब फेल, कि यहाँ पे ये कह रहा है कि मैंने तुम्हें सिर्फ इसीलिए फेल किया। अब यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ध्यान से सुनना। पहला तो तुम्हें पता है, मतलब तुम जानते हो, you know, you know, ये सेंटेंस अपने आप में दो वर्ड का प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है कि तुम जानते हो, you know, इस तरीके से। तो हम हिंदी में जैसे बोलते हैं ना पता है क्या हुआ, तो पता है जो सेंस होता है ना, इसको इंग्लिश में बहुत बोलते हैं, आपको बहुत सुनने को मिलेगा you know, ये गैप फिलर्स में आता है, मैंने कल भी बताया था। सो ठीक है, तो you know, इस सेंटेंस को आप you know को साइड में रखो। अब हमारा मेन सेंटेंस आता है, मैंने तुम्हें केवल इसीलिए फेल किया, ठीक है, सो आई ओनली फेल्ड you, ठीक। अब देखो यहाँ पे आप इस लाइन को लो, आई ओनली फेल्ड यू, इसको अगर आप हिंदी में ट्रांसलेट करोगे ना तो इसका मतलब आएगा मैंने सिर्फ तुम्हें फेल किया, ठीक है, मैंने सिर्फ तुम्हें फेल किया, ठीक, समझ रहे हो। लेकिन सेंटेंस ये पूरा नहीं है, सेंटेंस पूरा है मैंने तुम्हें केवल इसीलिए फेल किया क्योंकि तुम लगातार अनुपस्थित थे, ठीक है। तो जब ओनली के बाद बिकॉज का यूज़ कर देते हैं ना हम, ठीक है, ओनली के बाद जब बिकॉज का यूज़ होता है तो ये सेंस आपका ये लेकर चलता है कि मैंने ये सिर्फ इसीलिए किया क्योंकि ऐसा था, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे सिर्फ इतनी लाइन पे ख़त्म कर दूँ कि आई ओनली फेल्ड यू, इसका मतलब होगा, हाँ, तो सेंटेंस अगर ये होता ना मैंने तुम्हें केवल इसीलिए फेल किया, ठीक है, तो यहाँ पे जब इस तरीके का सेंटेंस होता है तो वो अपने आप में ओनली और बिकॉज इन दोनों को साथ लेकर चलता है। तो जब ये दोनों साथ में आए ना तो आप सेंटेंस को समझ जाना कि ये, ये सिर्फ इसीलिए किया क्योंकि ये पूरा इस तरीके का सेंस लेकर चलेगा, समझ रहे हो, ठीक। तो यहाँ पे अब मैंने सेंटेंस क्या बोला है कि तुम्हें पता है मैंने तुम्हें इसी सिर्फ सिर्फ इसीलिए फेल किया, so you know I only failed you. अब यहाँ पे फेल एक्शन है, so I only failed you, मैंने तुम्हें सिर्फ इसीलिए मैंने तुम्हें फेल किया क्योंकि तुम लगातार अनुपस्थित थे, because you were consistently absent, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है सेकंड वाला, ये है सिंपल पास्ट, जिसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ ये बता रहा है कि तुम लगातार कंसिस्ट कॉन्स्टेंटली एबसेंट थे। कॉन्स्टेंटली का मतलब होता है लगातार, ठीक है, मतलब कॉन्स्टेंटली। सो आप कॉन्स्टेंटली जो थे वो तुम अनुपस्थित थे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर जैसे आपको कोई और सेंटेंस भी बनाना हो, मैंने उसको सिर्फ इसीलिए मारा क्योंकि वो शैतानी कर रहा था, ठीक है। So I hit him only because, ठीक है, या फिर I only hit him because he was doing, he, he were doing, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे, अ, अभी यहाँ पे सिर्फ इतना सा सेंस समझाना है मुझे कि जब आपके सामने ओनली और बिकॉज दोनों साथ में आ जाएं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको सेंस लेकर चलना है कि ये सिर्फ इसीलिए हुआ क्योंकि ऐसा था। तुम यहाँ क्यों आए हो, ठीक। अब सेंटेंस है मेरे पास, तुम यहाँ क्यों आए हो। ये सेंटेंस आप कई तरीके से बना सकते हो। पहला बिल्कुल सिंपल सेंटेंस, ठीक है। तो ये सेंटेंस मैं अगर सिम-, सिंपल रखता हूँ तो प्रेजेंट परफेक्ट के सेंस में जाएगा। तो सेंटेंस ये बन जाएगा, why have you come here, कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो। लेकिन स्पोकन में आपको ऐसी चीज़ें बहुत देखने को मिलेंगी, इसीलिए मैंने इसी फॉर्म के अंदर सेंटेंस रखा है, वाई आर यू हेयर। अब वाई आर यू हेयर का मतलब होता है तुम यहाँ क्यों हो। लेकिन जब हम किसी से पूछते भी हैं ना, या फिर हम किसी को बताते भी हैं, सो आई एम हेयर, इस तरीके से भी बता देते हैं। जैसे कि मान लो मैं इंटरव्यू देने के लिए गया कहीं पे और मैं रिसेप्शन पर जाके बोलता हूँ यार I am here for an interview, ठीक है। तो इसका मतलब ये आता है कि मैं यहाँ पे इंटरव्यू देने के लिए आया हूँ, मैं यहाँ इंटरव्यू के लिए आया हूँ। So I am here for an interview. कोई अगर मैं बैठा हुआ हूँ, कोई मुझसे आके पूछे वाई आर यू हेयर, मतलब तुम यहाँ क्यों आए हो, तुम यहाँ क्यों हो, इस तरीके से, ठीक है। तो आपको सेंस पकड़ना होगा। इस तरीके की चीज़ें ही होती हैं जो हमें बाद में कंफ्यूज कर देती हैं। तो यहाँ पे ये कह रहा है तुम यहाँ क्यों आए हो, तो आप इसको दो तरीके से बोल सकते हो, why have you come here, एक तो ये हो गया। Second why are you here, ठीक है, कि तुम यहाँ क्यों हो, तो ये सेंस से लेकर चलेगा कि तुम यहाँ क्यों आए हो। अब यहाँ पे ये कह रहा है हम यहाँ इसीलिए आए हैं, ठीक है। So we have come here, एक तो तरीका ये हो गया, we have come here because कि हम यहाँ आए हैं क्योंकि इस-, ये एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा वी आर हेयर बिकॉज, ठीक है, वी आर हेयर बिकॉज, दूसरा तरीका ये हो गया। आपको जो ठीक लगे, कन्वीनियंट लगे, आप उसको यूज़ करो, लेकिन दोनों, आ, बताने मेरे लिए ज़रूरी थे ताकि आप बाद में कहीं कंफ्यूज ना हो। So we are here because, हम यहाँ पे इसलिए हैं क्योंकि, एक उस तरीके से हमें कुछ मिला, ठीक है। So we found something, we found something. आप इस सेंटेंस को चाहो तो प्रेजेंट, अ, परफेक्ट में बना दो कि वी हैव फाउंड समथिंग, हमें कुछ मिला है, ठीक है। चाहो तो आप पास्ट इंडेफिनिट के फॉर्म में बना दो कि we found something, second form लगा के। और मैंने कई बार ये चीज़ बोली है कि पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट परफेक्ट दोनों आपस में बहुत ज़्यादा इंटरचेंजेबल हैं, ठीक है, ऑल्टरनेटिवली यूज़ हो जाते हैं कई जगह, हर जगह नहीं होते हैं लेकिन कई जगह हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें कुछ मिला है या फिर हमें कुछ मिला, सो वी फाउंड समथिंग या फिर वी हैव फाउंड समथिंग, दोनों बिल्कुल सही हैं।
हमने इसे एक खेत में पाया, मतलब कि हमें वो एक खेत में मिला, एक वो इस तरीके का सेंटेंस है। So we found it in a field. Sentence कौन सा है यहाँ पे? पास्ट इंडेफिनिट का, सेकंड फॉर्म लगी है फाइंड की। So we found it in a field, कि हमें वो खेत में मिला या फिर हमने इसे एक खेत में पाया। दोनों सेंटेंस जो होंगे सेम तरीके से बनेंगे, ठीक है। फाउंड की जगह आप गेट का भी यूज़ कर सकते हो तो वो गॉट हो जाएगा। मैंने यही चीज़ कई बार बताई है, कोई चीज़ मिलना, चाहे वो ख़रीद के हो, पाई पड़ी हुई पाई हो, चुरा के हो, और कहीं से लेकर आना हो, तो वो चीज़ से लेना मिलना, वो जो सेंस होता है हम वहाँ गेट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप गेट का यूज़ कर देते हैं वो भी ठीक है, गेट की सेकंड फॉर्म लग जाती got. So we got it in a field, आप इस तरीके से ये बोल सकते हो। लेकिन यहाँ पे इनको स्पेसिफिकली बताना है कि हमें वो पाई थी, ठीक है, इन इनको वो चीज़ थोड़ी स्पेसिफाई करनी है। तो यहाँ पे इन्होंने फाउंड का ही यूज़ करा, मतलब फाइंड का यूज़ करा, फाइंड की सेकंड फॉर्म है found. So we found it in a field, हमें वो एक खेत में मिली, ठीक है, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं, ठीक है, नॉट फार फ्रॉम हेयर, ठीक है। अब अगर जैसे कि मैं किसी को बोलूँ ना कि भाई, अ, मतलब किसी से कोई मुझसे एड्रेस पूछता है कि ये, अ, स्कूल या फिर ये मंदिर कहाँ पे है, तो मैं सिंपल सा बोल दूंगा कि नॉट फार फ्रॉम हेयर, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, तो ये पूरा सेंस लेकर चलेगा, ठीक है। अभी जो नॉट फार फ्रॉम हेयर, ये एक छोटी सी चीज़ है जो उसको छुपा रहा है, मतलब इसमें पूरा सेंटेंस क्या बनता, it is not far from here, ठीक है, पूरा सेंटेंस ये बनता। लेकिन कंप्रेसिव लैंग्वेज यही होती है जो मोस्टली राइटर्स या फिर मूवीज़ में या फिर जो बहुत नेटिव स्पीकर्स होते हैं वो यूज़ करते हैं, तो वो कंप्रेसिव लैंग्वेज ही यूज़ करते हैं, ताकि मतलब हिंदी में भी हम ऐसे ही करते हैं, हम पूरे पूरे सेंटेंसेस नहीं बोलते हैं। आप अगर नोटिस करोगे तो हिंदी में भी हम पूरे सेंटेंसेस नहीं बोलते हैं, बहुत शॉर्ट में बोलते हैं, लेकिन हम इतना उस चीज़ में फ्रिक्वेंट हो चुके होते हैं कि हमें वो चीज़ नोटिस ही नहीं होती है। सेम English में भी होता है। सो पूरा सेंटेंस क्या बनता है, सिंपल प्रेजेंट वाला सेंटेंस बनता जिसमें कोई एक्शन नहीं है। तो सिंपल प्रेजेंट में सेंटेंस बनता it is not far from here, लेकिन कंप्रेसिव लैंग्वेज में बोल देते हैं नॉट फार फ्रॉम हेयर, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं, ठीक इस तरीके से। कुछ दूसरी दुनिया जैसा, ठीक है, कुछ दूसरी दुनिया जैसा, मतलब कुछ ऐसा जो दूसरी दुनिया से आया हो, कुछ दूसरी दुनिया वाला, ठीक है। सो समथिंग अदर वर्ल्डली, ठीक है, समथिंग अदर वर्ल्डली, तो वर्ड जो है ये दुनिया वाला है, ठीक है, W O R L D वाला। सो समथिंग अदर वर्ल्डली कि कुछ दूसरी दुनिया जैसा। अब ये कह रहा है ये तो काफ़ी भयानक कहानी है, ठीक है, ये तो काफ़ी भयानक कहानी है। अब यहाँ भयानक के लिए ना आप हॉरिफाई ये वर्ड यूज़ कर लो, ठीक है, स्कैरी ये वर्ड यूज़ कर लो, मैंने यूज़ कर दिया वाइल्ड, ठीक है, थोड़ी मतलब काफ़ी के लिए जो एक काफ़ी वाला सेंस लेकर चलता है। आप काफ़ी के लिए आप क्वाइट का यूज़ कर सकते हो, ठीक है, आप वेरी का यूज़ कर सकते हो, आप रियली का यूज़ कर सकते हो। मैंने एक नई चीज़ का यूज़ किया है, दैट इज़ प्रेटी, ठीक है, प्रिटी, तो प्रिटी भी इसी सेंस को लेकर चलता है कि काफ़ी, ठीक। सो ये तो काफ़ी भयानक कहानी है। तो ये सेंटेंस कौन सा है, सिंपल प्रेजेंट वाला, जिसमें इज एम आर लगेगा। कहानी की बात चल रही है तो सिंगुलर ट्रीट होगी। So that's a pretty wild story, that's a pretty wild story. आप इसको कई तरीके से बोल सकते हो। That's, that's a really, uh, scary story, ठीक है। आप इसको क-, मतलब अलग-अलग तरीके से बोल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको वर्ड टू वर्ड ऐसे ही बोलना होता है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो ये तो काफ़ी भयानक कहानी है, that's a pretty wild story. खैर इस तरह ये सब हुआ, ठीक है। तो खैर के लिए हम यूज़ कर देते हैं वेल, ठीक। अब यहाँ पे है इस तरह ये सब हुआ, ठीक है। सो ये सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट कि ये सब हुआ इस तरीके से। सो दैट्स द वे, ठीक है, that's the way it it all happen, ठीक है। आप इसको अगर चाहो तो वाइसा वर्सा भी बोल सकते हो कि it all happen this way, ठीक है। तो फिर यहाँ पे दिस वे आ जाएगा कि इस तरह से हुआ, लेकिन ये मतलब वो सब तरीका है जैसे ये हुआ। तो यहाँ पे दोनों तरीके से आप बोल सकते हो। दैट्स द वे कि वो तरीका है इट ऑल हैपेंड जैसे ये हुआ, ठीक। या फिर अगर आप चाहो तो it all happen this way कि ये सब इस तरीके से हुआ, या फिर this way that way use करें तो लाइक दिस, ठीक है, लाइक दिस का भी यूज़ कर सकते हो कि it all happen like this कि ये सब ऐसे हुआ, ठीक। तो मैं वही बताता हुआ चलता हूँ कि एक चीज़ को बोलने के कई सारे तरीके होते हैं। मैं कोशिश करता हूँ जितने तरीके मुझे बोलते हुए समझ में आ जाए। मैंने कई बार बोला है कि मेरे लिए मुश्किल चीज़ यही होती है कि अगर, अ, मतलब मैं यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लाइव रिकॉर्डिंग चल रही है, मैं इस चीज़ के बीच में ना मतलब सोचने का टाइम अगर लूँगा तो वो बहुत अजीब लगेगा। तो मुझे बिना सोचने का टाइम लिए हुए ही अपने दिमाग में ये सोचना पड़ता है कि इस सेंटेंस को मैं और कैसे बोल सकता हूँ, वो कैसी फॉर्मेशन होगी। तो बहुत ज़्यादा ना मेरे लिए कन्फ्यूजिंग हो जाती है। तो आपने देखा होगा अभी मैं ही वॉज और ही वर में कन्फ्यूज़ हो गया, मतलब कन्फ्यूज़ नहीं हुआ लेकिन थोड़ा सा फंबल कर गया। तो ये जो फंबल है, ये जो फंबल करना है, यही चीज़ होती है जिससे मैं बचने की कोशिश करता हूँ। लेकिन मैं भी इंसान हूँ, ठीक है, बाकी सब लोगों की तरह, तो हो सकता है कि मैं भी फंबल कर जाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे बस यही चीज़ है, लेकिन मैं अपना बेस्ट देने की कोशिश करता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से अच्छा, अ, मतलब वीडियो दे पाऊँ। तो यहाँ पे इस तरह ये सब हुआ, so that's the way it all happen. ये आप कई तरीके से यूज़ करते हो कि इसी तरह से मैंने उसको चुप करा दिया, या फिर इसी तरह से मैंने उनके सामने बोला। So that's the way I said all that, ठीक है, इन फ्रंट ऑफ हिम। आप इसको ऐसे यूज़ करो। मुझे इसे देखना होगा, ठीक है, मुझे इसे देखना होगा। तो ये जो सेंटेंस है ना, ये आपका, आ, जैसे एक फ्यूचर की जब बात चलती है, अब अगर फ्यूचर में मैं किसी चीज़ के लिए श्योर हूँ, बिल्कुल श्योर हूँ, तो मैं वहाँ पे विल का यूज़ करता हूँ। लेकिन अगर मैं किसी चीज़ पे श्योर नहीं हूँ तो मैं वुड का यूज़ करता हूँ, ठीक है। ये चीज़ मैंने कल भी बताई थी अपनी वीडियो में। तो वहाँ पे ना वुड का यूज़ हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से ही, एक तो अब have to, want to, need to, ठीक, ये चीज़ तो मैं कई बार बता चुका हूँ। हैव टू का मतलब कोई चीज़ मुझे मजबूरी में करनी पड़ेगी, वांट टू का मतलब मैं दिल से चाहता हूँ कोई चीज़, नीड टू का मतलब इस चीज़ की मुझे सिर्फ ज़रूरत है, ठीक है।
सो यहाँ पे मैंने उस सेंस में लिया। So I would need to see that, या फिर I would need to see it, क्योंकि मुझे इसे देखना होगा, ठीक है, मुझे जाना होगा, I would have to go, अब ये मेरी मजबूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं विल भी लगा सकता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मैं जा रहा हूँ अब। लेकिन अगर मैं ज़्यादा देर की बात, ज़्यादा टाइम की बात कर रहा हूँ कि अगर मैं प्रेजेंट में बैठ के पास, अ, फ्यूचर की एक प्लानिंग कर रहा हूँ कि भाई नौ बजे से अगर ऊपर हो गए ना, अगर नौ से ऊपर हो गया, साढ़े नौ बज गए, so I would have to go, तो मुझे जाना होगा, ठीक है, इस तरीके से। अब अगर मैं बैठा हुआ हूँ पार्टी में और साढ़े नौ बज गए, तब मैं वहाँ से बोलूँगा भाई I will have to go, मुझे जाना होगा, ये जो बात है, ठीक है। अगर मैं किसी को फ्यूचर की बता रहा हूँ कि मैं कल दिल्ली जाऊँगा, तो मैं यहाँ पे श्योर हूँ कि मैं जाऊँगा, तो हम वहाँ पे मैं विल का ही यूज़ करूँगा कि I will go to Delhi tomorrow, इस तरीके से। लेकिन अगर मैं बोल रहा हूँ कि यार अगर मैं दिल्ली जाऊँगा ना तो मैं नहीं कर पाऊँगा, ठीक है, मतलब मैं दिल्ली जाऊँगा तो ये होगा, ठीक है, so I would go to Delhi, या फिर if I go to Delhi, तो या तो आप प्रेजेंट इंडेफिनिट के फॉर्म में बना दो या वुड का यूज़ कर दो, ठीक है। तो मुझे इसे देखना होगा। अब मैं कब देखूंगा मुझे ये नहीं पता, फ्यूचर में मैं देखूंगा, मुझे देखना होगा, तो मैंने यहाँ पर वुड का यूज़ करा है कि एक, एक ऑप्शन है कि मैं देख भी सकता हूँ और नहीं भी देख सकता हूँ। तो ऑप्शन जब चूज़ करते हैं ना तो वुड का यूज़ आता है। जैसे मैं किसी से पूछूँ what would you like to have, tea और कॉफ़ी, ठीक है, तो तुम क्या लोगे, चाय या कॉफ़ी, या फिर मैं चूज़ करता हूँ कोई ऑप्शन कि I would choose option B, तो वहाँ पर मैं वुड का यूज़ करूँगा। बात फ्यूचर की ही चल रही है लेकिन वुड लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये एक ऑप्शन ले रहा है कि मैं चाहूँ तो उसको देख भी सकता हूँ, नहीं भी देख सकता, लेकिन यहाँ पे उस मुझे लग रहा है कि ज़रूरत है उस चीज़ की। So I would need to see it, कि इसे तो मुझे, इसे मुझे देखना होगा, अब कोई चीज़ मुझे करनी होगी, सो I would का यूज़ होगा, ठीक है। I would say this, कि मैं ये कहूँगा, ठीक है, मैं ये कहूँगा कि तुम गलत हो, so I would say that you are wrong. क्या आप अभी हमारे साथ आ सकते हैं, मतलब या फिर चल सकते हैं, क्या आप अभी हमारे साथ आ सकते हैं, ठीक है। अब कोई भी चीज़ कि जब हम कोई किसी को करने के लिए बोल रहे हैं, मतलब एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं, किसी का कोई फेवर मांग रहे हैं, वो फेवर दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है जहाँ पे उसको कुछ फिजिकली करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब उठना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा, चलना पड़ेगा, इस तरीके का कोई फेवर होगा। या फिर एक होगा कि उसको वैसा कुछ नहीं करना है, या तो सुनना है, समझना है, बोलना है, ठीक है, देखना है। तो दो, दो अलग-अलग तरीके के फेवर होते हैं। अब जो पहला फेवर है जहाँ पे मुझे फिजिकली कुछ करना पड़ेगा, वहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ कुड का। और जहाँ पे मुझे ऐसा फेवर मांगना है जहाँ पे मुझे फिजिकली कुछ नहीं करना है, वहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ वुड का। तो वुड का ये एक और यूज़ है, मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है वुड और कुड के ऊपर, मैंने वो चीज़, ये चीज़ वहाँ भी क्लियर की हुई है। तो अब देखो, अगर मैं किसी से ये बोल रहा हूँ कि, अ, अ, तुम वहाँ जा सकते हो, ठीक है, so could you please go there, तो यहाँ पे कैन मत लगाना, कुड लगाना, ठीक है, सो कुड यू प्लीज़, इस तरीके से। तो अगर मैं किसी से फिजिकली कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ तो कुड का यूज़ होगा। वुड का यूज़ कैसे होगा, uh, would you please tell me this address, would you mind if I tell you one thing, ठीक है, would you, would you mind if I, uh, ask you for a favour, तो मतलब कि क्या तुम्हें बुरा लगेगा तो वहाँ पे वुड का यूज़ हुआ। क्या तुम मुझे एड्रेस बता सकते हो, ठीक है, तो या तो आप can you please tell me this address ये बोल सकते हो, would you please tell me this address ये बोलोगे, could you please tell me this address मत बोलना, वो गलत है, ठीक है, क्योंकि कुड का यूज़ होता है जब हम कोई फिजिकली कुछ करने के लिए बोले। मैं किसी सीट पे बैठा हूँ और मैं किसी को बोलूँ कि भाई थोड़ा शिफ्ट हो जाओगे, तो वहाँ पर उसको फिजिकली मूवमेंट करनी होगी। So could you please shift up, इस तरीके से मैं बोलूँगा। तो क्या आप अभी हमारे साथ आ सकते हैं, तो आप यहाँ पे कैन का यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको बिल्कुल ठीक सेंस पकड़ना है, बिल्कुल ठीक तरीके से बोलना है, तो आप कुड का यूज़ करो, क्योंकि हम किसी से कुछ हेल्प, कुछ फेवर मांग रहे हैं जिसमें उसको फिजिकली कुछ करना पड़ेगा। So could you come with us now, ठीक है, आ सकते हैं, कैन वाला सेंटेंस है, लेकिन यहाँ पे हम किसी से कुछ परमी मतलब एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं, एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं, एक फेवर मांग रहे हैं, तो कुड का यूज़ करा है मैंने यहाँ पे। Could you come with us now, क्या आप हमारे साथ अभी आ सकते हैं, क्या आप अभी हमारे साथ आ सकते हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है आज शाम तक मेरी क्लासेस हैं, ठीक है। सो सिंपल सेंटेंस, ये जो सेंटेंस है ये आपका कौन सा सेंटेंस है, वही है हैज़ हैव वाला है सेंटेंस, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है, लेकिन डू और डज हैज़ के अंदर या हैव के अंदर छुपे हुए होते हैं। तो यहाँ आई की बात चल रही है, आई मेरी क्लासेस है, मैं रखता हूँ क्लासेस, सो आई के साथ लगेगा हैव और डू छुपेगा। तो जब डू छुपता है हैव के अंदर कोई चेंज नहीं आता। अगर यहाँ पे वह की बात चल रही होती कि वह क्लास रखता है तो ही हैज़ हो जाता, क्योंकि हैज़ के अंदर डज छुपा हुआ है, समझ रहे हो, ठीक। So I have classes until this evening. अब दिस इवनिंग क्या है, यहाँ पे until evening, till evening, till today's evening, until today's evening मैं इस तरीके से बोल सकता था, मैं लिख भी सकता था, वो सिंपल रहता। लेकिन आप ये चीज़ देखो, दिस का जो मतलब होता है ना ऐसी चीज़ों में, वो आज ही लेकर चलता है, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ कि you know what happen this morning, तो मतलब तुम्हें पता है आज सुबह क्या हुआ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे टुडे नहीं लगाया है, लेकिन दिस लेकर अपने साथ चलता है वो वाला सेंस, ठीक है। सो आज शाम तक मेरी क्लासेस हैं, I have classes until this evening, तो आज शाम की बात चल रही है, ठीक है। सो ये थे आज के सेंटेंसेस और स्ट्रक्चर्स। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, कुछ चीज़ समझ में ना आई हो या फिर कोई डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं वहाँ पे कोशिश करूँगा रिप्लाई करने की। ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, नए हो लाइक सब्सक्राइब दोनों करो। Thank you.